ये जब कांग्रेस थी ना सत्ता में, इधर बंदा सुबह आता था, चलो भाई India Gate घूमने चले जाते हैं, आता था नहा धो के अच्छे से, लेकिन जब वापस जाता था तो ऐसे लगता था जैसे किसी खेत में से निकल के आया। ये आपको भी पता होगा, पूरा मिट्टी रहता था।
मिट्टी पूरा रहते
आज का क्या है, आज आपको पार्क भी बड़ा सुंदर मिलेगा, देखो हरियाली है पूरी की पूरी, और ये फुटपाथें जो साइडों की बनाई हुई है, बैठने बैठने का सिस्टम जो बना, जो सुंदरता आई है, अब बंदा यहाँ लेट के बैठ के फ़ोटो खिंचाता है, खाना खाता है, क्योंकि ये लोगों को काम दिखता है। वो अगर जीत भी रहे हैं तो वो लो कैटेगरी से जीत रहे हैं, और लो कैटेगरी का तो आपको पता ही है, जिधर देखते हैं उधर ही जाना है सभी को। भाई ये जो ये जो बना हुआ है ना, ये कर्तव्य पथ और ये पूरा India Gate का जो सिस्टम चेंज हुआ है, ये जब कांग्रेस थी ना सत्ता में, इधर बंदा सुबह आता था, चलो भाई India Gate घूमने चले जाते हैं, आता था नहा धो के अच्छे से, लेकिन जब वापस जाता था तो ऐसे लगता था जैसे किसी खेत में से निकल के आया।
हाँ। हाँ।
ये आपको भी पता होगा, पूरा मिट्टी रहता था।
मिट्टी पूरा रहते
आज का क्या है, आज आपको पार्क भी बड़ा सुंदर मिलेगा, देखो हरियाली है पूरी की पूरी, और ये फुटपाथें जो साइडों की बनाई हुई है, बैठने बैठने का सिस्टम जो बना, जो सुंदरता आई है, अब बंदा यहाँ लेट के बैठ के फ़ोटो खिंचाता है, खाना खाता है, क्योंकि ये लोगों को काम दिखता है।
ऑटो वाले हैं आप सर?
हाँ, मैं ऑटो चलाता हूँ।
ऑटो वालों ने तो बहुत साथ दिया अरविंद Kejriwal का।
देखो, इंसान गलती एक बार करता है, खैर खैर मेरे जैसे इंसान ने तो उसको उस टाइम भी वोट नहीं दिया था और अभी भी नहीं देते, क्योंकि हकीकत ये है सेंसिबल इंसान उसको वोट देता ही नहीं है। वो अगर जीत भी रहे हैं तो वो लो कैटेगरी से जीत रहे हैं, और लो कैटेगरी का तो आपको पता ही है, जिधर देखते हैं उधर ही जाना है सभी को। भाई हमें तो उसका कोई फ़ायदा है नहीं, ना हमने कभी फ़ायदा लिया, क्योंकि जितना वो यूनिट बिजली देता है या जितना पानी देता है उतना तो हमारा वैसे ही वेस्ट हो जाता है।
तो बिल तो आ ही रहे हैं लोगों के।
अब तो बिल आ रहे हैं, अब तो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मेरे घर का बिल आया अभी मेरे ख्याल से ग्यारह सौ रुपये के आसपास का बिल आया है।
तो पूरी दुनिया में प्रचार करते फिरते हैं बिजली फ्री कर दिया हमने।
कुछ नहीं है, मैं तो Facebook पे डालता हूँ बिल को, मैं अपने हर महीने के बिल को Facebook पे डाल देता हूँ कि भाई ये मेरा बिल है।
अच्छा
जिनकी आंखों पे पट्टी बंधी है कि जो अब देखो दूर के ढोल सबको सुहावने लगते हैं, अदर स्टेट के लोग सोचते Delhi वाले जो है जी के चक्कर में वोट दे रहे हैं, ऐसा नहीं है। इतना मिलता है इतना जाता है। आप किसी भी लोकल एरिया में चले जाओ, आपको पता लगेगा Kejriwal के जहाँ जहाँ विधायक है, जहाँ जहाँ इनकी पार्टी के लोग हैं, अब मैं कह रहा हूँ आप वहाँ से चल नहीं सकते। लाइक जैसे आप चले जाओ मुंडका, किराड़ी, नांगलोई एंड
अभी तो कुछ दिन पहले इनके विधायकों ने खुद विधानसभा में कहा था हॉस्पिटल नहीं है कहीं पीने पानी नहीं है साफ बीमार हो रहे हैं बच्चे बुजुर्ग पानी इतना गंदा रहा है। इनके aam aadmi party के विधायकों ने विधानसभा में कहा।
आप विश्वास नहीं करोगे, कल ही बारिश थी ना, कल नहीं परसों बारिश थी Delhi के अंदर। मैं रोहिणी में खड़ा था अंबेडकर हॉस्पिटल पे, एक न्यू बॉर्न बेबी था, उनके माता पिता थे, उनको हॉस्पिटल से मैंने लिया था।
तो हॉस्पिटल की भी ये बोलते कि हॉस्पिटल की फैसिलिटी अच्छी है। वो बेचारे मेरे सामने रो रहे थे कि भैया पैसे कम है हमारे पास, तो आप मुझे यहाँ तक छोड़ो, जहाँ उन्हें जाना था मैं उनको लेके गया। तो उसके बच्चे को एडमिट ही नहीं किया, जबकि बच्चा पैदा वहीं हुआ है, बच्चा पैदा वहीं हुआ था, दस दिन का हुआ था, उसको सांस लेने में या दूध पीने में प्रॉब्लम थी, उनको लिया नहीं, तो कहाँ फैसिलिटी है। फिर उसको मैंने बोला कि भाई तू जा सेंटर वाले में चला जा तो शायद तेरा उद्धार हो जाए। तो मैंने उनको कलावती हॉस्पिटल का पता बताया था, वो शायद यहाँ एडमिट है। तो ऐसा नहीं है, वो लगता है लोगों को कोई फैसिलिटी वैसिलिटी नहीं है।
तो ये
आप, आपको बुखार है, आपके घुटने में दर्द है, आपके सर में दर्द है, आपको चक्कर आ रहे हैं, आप जाके हल्की फुल्की दवाई ले सकते हो। आपका जो ओवर खर्चा है बड़ा, या कोई अल्ट्रासाउंड होना या कोई भी ईएमआई होना, कुछ भी हो, आपको बाहर से ही कराना है। आपके घुटने के दर्द की दवाई वहाँ मिल जाएगी, सर दर्द की मिल जाएगी, ये कन्फर्म है।
तो ये आपने सुना, लोग अपनी राय जो है वो रख रहे हैं 24 चुनाव को लेकर के। और इस जी ट्वेंटी के बाद अगर बात किए तो वैसे ही परिदृश्य जो है लोगों का वो बदला है, और ना ही केवल लोगों का बल्कि पूरी दुनिया जो है वो आज देख रही है, भारत की इस कूटनीतिक जीत को देख रही है। और भी लोग जो यहाँ पर आए हुए हैं घूमने के लिए, उनसे जाए राय जाने। क्या नाम है आपका?
कुलदीप सिंह, Delhi से ही।
कहाँ के रहने वाले कुलदीप? Delhi के रहने वाले हैं। हंसी बहुत प्यारी है आपकी, बहुत हंसमुख हंसी है। अच्छा, क्या लग रहा है 24 में जो है किसकी सरकार बना रहे हैं?
चौबीस में BJP की सरकार ही आएगी।
BJP की आएगी?
हाँ, Delhi से तो Kejriwal सरकार रहेगी।
सेंटर में प्रधानमंत्री की बात,
प्रधानमंत्री की तो क्यों मोदी जी रहेंगे।
मोदी जी रहेंगे।
हाँ,
क्यों रहेंगे मोदी जी, क्या कारण?
काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, विकास देखो कितना कर रहे हैं। देखो कर्ज तो हर एक किसी देश पे होता है, घर घर परिवार में भी बिना कर्ज लिए दिए काम नहीं चलता है। हम्म।
तो इसीलिए मोदी जी को ही चाह रहे हैं।
हाँ, मोदी जी को चाह रहे हैं।
सुना आपने ये आ, लोगों ने जो है वो अपनी राय रखी 24 चुनाव को लेकर के, और ख़ास तौर पर जी ट्वेंटी के बाद भी जो बदलाव यहाँ देखने को मिले उसके बाद जनता की राय हमने सीधे तौर पर सबसे पहला सर्वे आपको India Gate से दिखाया कि आखिरकार लोग जो है किसको चाह रहे हैं। ठीक है, और भी यहाँ पर लोग आए हैं घूमने के लिए, उनसे भी उनकी राय जानना चाहेंगे। सर क्या नाम है आपका? सर सर क्या नाम है आपका?
Shivanandan.
कहाँ के रहने वाले हैं?
I live from Kerala.
You are from Kerala. Okay sir, क्या लग रहा है 24 में किसकी सरकार बन रही है सर?
वो तो उसके बारे में अभी हम वो तो हम अब इसके बारे में बोल नहीं सकता।
अभी आपकी एक व्यक्तिगत राय है कि हाँ ये आए तो ठीक रहेगा, इतने सारे ऑप्शंस जो हैं।
वो हम ऐसे वो तो वो तो आदमी सभी बोलते ना, हमारा इंडिपेंडेंट वो नहीं ना, एक आदमी बोलने से तो नहीं होगा ना।
अच्छा, अपनी पर्सनल राय अभी कुछ नहीं है।
प्रश्न अपना राय हम पॉलिटिकल नहीं, मैं फोर्स फौजी आदमी है, इसलिए हम बोल नहीं सकता। ओके।
हाँ फौजी, अरे सर सल्यूट है आपको फौजी, आप लोगों की वजह से ही तो हम सही से जी पा रहे हैं। जी।
मैंने जब मेरा राजनीतिक जीवन शुरू किया था तो कांग्रेस पार्टी में किया था और मुझे 2009 से 2014 तक सांसद बनने का मौका मिला था। और अगर आप लोग रिकॉर्ड निकाल करके देखेंगे कि कोई फर्स्ट टाइम सांसद की अगर परफॉर्मेंस पार्लियामेंट में देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ, मैंने वहाँ पर एक छाप छोड़ने की अपनी कोशिश करी थी।
लेकिन उसके बाद से परिस्थितियां बहुत बदल गई, चाहे देश के लेवल पर देखें, चाहे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर देखें, चाहे राज्य में देखें और चाहे मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में देखें। परम आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो कुशल नेतृत्व दिया, उसकी वजह से हमारे देश की साख वैश्विक स्तर के ऊपर एक अलग ही दिशा में पहुंची, एक अलग ही लेवल तक पहुंची है। और एक जिसको कहते हैं एक डिसाइसिव सा नेतृत्व मिला पार्टी को। उसके विपरीत हमारी पार्टी जो थी वो पिछले कुछ समय में हम लोग अपनी अपनी बात रखते गए, कभी सुनी जाती थी कभी नहीं सुनी जाती थी, लेकिन उस दिशा से बिल्कुल विपरीत डायरेक्शन में मूव करने लगी थी। तो जो एक एम लेकर के हम शुरू हुए थे कि भाई राष्ट्र निर्माण के अंदर अपनी एक भूमिका निभाना चाहते हैं, चाहे कितनी भी छोटी हो चाहे कितनी भी बड़ी हो, चाहे वो किसानों के लिए हो चाहे महिलाओं के हित के लिए हो, तो वहाँ पर अब वो अपॉर्चुनिटी मुझे कम दिखाई दे रही थी। आज जो परिस्थिति राजस्थान में है विशेष तौर पर, चाहे महिलाओं को लेकर के, महिला अत्याचार को लेकर के, चाहे हमारे खुद के जो कार्यकर्ता हैं उनकी जो अनदेखी है उसको लेकर के, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को लेकर के, तो जैसा कि अभी आदरणीय अरुण सिंह जी ने बताया कि कई लोग ऐसी घुटन महसूस कर रहे थे और उन्होंने कांग्रेस का परिवार छोड़ करके BJP को अपनाया है। केंद्रीय नेतृत्व ने जो मुझ में विश्वास जताया है और आप लोगों ने जो आज मुझे यहाँ पे पार्टी की सदस्य सदस्यता दिलवाई है, मैं आपको सिर्फ यही विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि आपने जो विश्वास दिखाया है सब 2023 के इलेक्शन में, 2024 के अंदर हमारी तरफ से जो भी प्रयास बन सकेगा हम करेंगे कि पार्टी को और संगठन को मजबूत कर सकें, राष्ट्र निर्माण के अंदर जो भी छोटी बड़ी भूमिका निभा सकें, जो भी पार्टी के एक सच्चे सिपाही की तरफ से तरह से काम करके और हमारा सहयोग कर सकें, उसके लिए हम तत्पर रहेंगे। यही विश्वास मैं आपको दिलाना चाहती हूँ। और जो ये मौका यहाँ मिला है इसके अंदर अपना पूरा प्रयास लगाऊंगी कि एक मजबूत सरकार राजस्थान में आए, केंद्र में वापस से BJP की सरकार रिपीट हो।